एक बार फिर कोरोना वैश्विक महामारी पर बात करने के लिए आपके बीच आया हूँ 22 मार्च को जनता करफ्यू का जो संक्रत हमने लिया था एक राष्ठ के नाते उसकी सिध्धी के लिए हर भारतवासी ने पूरी संवेदन सिल्टा के साथ पूरी जिम्मेदारी के साथ अपना योगदान दिया बच्चे बुजूर्ग छोटे बड़े गरी मद्यम हर वर के लोग हर कोई परिक्षा की इस गरी में साथ आया जनता करफ्यू को हर भारतवासी ने सफल बनाया एक दिन के जनता करफ्यू से भारत ने दिखा दिया कि जब देश पर संकट आता है जब मानवता पर संकट आता है तो किस प्रकारते हम सभी भारतिया मिलकर के एक जुड़ होकर उसका मुकाबला करते हैं आप सभी जनता करफ्यू के लिए उसकी सफलता के लिए प्रसंसा के पात रहे हैं साथियों आप कोरोना वैस्विक महमारी उस पर पूरी दुनिया की स्थिती को समाचारों के माध्यम से सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं आप ये भी देख रहे हैं कि दुनिया के समर्थ से समर्थ देशों को भी कैसे इस महमारी ने बिलकुल बेबस कर दिया है ऐसा नहीं है कि ये देश प्रयास नहीं कर रहे हैं या उनके पास संसाधनों की कमी है लेकिन कोरोना वाइरस इतनी तेजी से फैल रहा है कि तमाम तैयारियां और प्रयासों के बावजूद इन देशों में चनवती बढ़ती ही जा रही है इन सभी देशों के दो महिनों के अध्यान से जो निश्कर से निकल रहा है और एक्सपर्स भी यही कह रहे हैं कि इस वैश्वीक महमारी कोरोना से प्रभावी मुकाबले के लिए एक मात्र विकल्प है सोशल डिस्टंसिंग यानि एक दूसरे से दूर रहना अपने घरों में ही बंद रहना कोरोना से बचने का इसके अलावा कोई तरीका नहीं है कोई रास्ता नहीं है कोरोना को फैलने से रोकना है तो उसके संक्रमन की जो साइकिल है उस साइकिल को तोड़ना ही होगा कुछ लोग इस गलत फैमी में है कि सोशल डिस्टंसिंग केवल मरीज के लिए बिमार लोगों के लिए आवशक है ये सोचना सही नहीं सोशल डिस्टंसिंग हर नागरिक के लिए है हर परिवार के लिए है परिवार के हर सदस्य के लिए है प्रधान मंत्री के लिए भी है कुछ लोगों की लापरवाही कुछ लोगों की गलत सोच आपको आपके बच्चों को आपके माता-पिता को आपके परिवार को आपके दोस्तों को और आगे चल करके पुरे देश को बहुत बड़ी मुश्किल में जोंग देंगी अगर ऐसी लापरवाही जारी रही तो भारत को इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पर सकती है और ये कीमत कितनी चुकानी पड़ेगी इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है साथियों पिछले दो दिनों से देश के अनेग भागों में लॉकडाउन कर दिया गया राज्य सरकार के इन प्रयासों को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए हेल्थ सेक्टर के एक्सपर्स और अन्य देशों के अनुभवों को ध्यान में रखते हुए देश आज एक महत्वपून लिलने करने जा रहा है आज रात आज रात बारा बजे से पूरे देश में ध्यान से सुनिए पूरे देश में आज रात बारा बजे से संपूर देश में संपूर लोकडाउन होने जा रहा है हिंदुस्तान को बचाने के लिए हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए आज राज बारा बज़े से गरों से बाहार निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है देश के हर राज्य को, हर केंद्र सासित प्रदेश को, हर जिले, हर गाउ, हर कस्पे, हर गली मौले को अब लॉकडाउन किया जा रहा है ये एक तरह से कर्फ्यू ही है जनता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात जनता कर्फ्यू से जरा जाजा सक्त कोरोना महामरी के खिलाप मिननायक लड़ाई के लिए ये कदम अब बहुत आवश्यक है निश्चित तौर पर इन लॉकडाउन की एक आर्थिक कीमत देश को उठानी पड़ेगी लेकिन एक एक भारतिय के जीवन को बचाना आपके जीवन को बचाना आपके परिवार को बचाना इस समय मेरी बारत सरकार की देश की हर राचे सरकार की हर स्थानिय निकाई की सबसे बड़ी प्रात्विकता है और इसलिए मेरी आप से प्रार्थना है और मैं हाद जोड़ के प्रार्थना करता हूँ कि आप इस समय देश में जहां भी हैं वहीं रहे अभी के हालात को देखते हुए देश में ये लोकडाउन 21 दिन का होगा तीन सब्ता का होगा और जब मैंने पिछली बार आप से बात की थी तब मैंने आप से कहा था कि मैं आप से कुछ सब्ता मांगने के लिए आया हूँ आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए हर परिवार के लिए बहुत ही महत्पपून है हेल्थ एक्सपर्स की माने तो कोरोना वाइरस की संक्रमन साइक्ल तोड़ने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत एहम है अगर ये 21 दिन नहीं संबले तो देश और आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाएगा अगर ये 21 दिन नहीं संबले तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाएगे और मैं ये बात एक प्रधान मंत्र के तौर पर नहीं आपके परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हूँ इसलिए बाहर निकलना क्या होता है ये 21 दिनों के लिए भूल जाएगे गर में रहे गर में रहे और एक ही काम करें कि अपने घर में ही रहे साथियों आज के फैसले ने देश व्यापी लॉकडाउन ने आपके घर के दरवाजे पर एक लक्षमन रेखा खींच दी है आपको ये याद रखना है कि घर से बाहर पढ़ने वाला आपका सिर्फ एक कदम आपका सिर्फ एक कदम कॉरोना जैसी गंभीर महामारी को आपके घर में ले आ सकता है आपको ये याद रखना है कि कई बार कॉरोना से संक्रमित व्यक्ति शुरूवात में बिलकुल स्वस्थ लगता है वो संक्रमित है इसका पता ही नहीं चलता और इसलिए एहतियात बरतिये अपने घरों में रहिए वैसे जो लोग घर में हैं वो सोशल मीडिया पर नए नए तरीकों से बहुत इनोवेटिव तरीके से इस बात को बता रहे हैं एक बैनर जो मुझे भी पसंद आया मैं आपको भी मंगलवार को दिल्ली के शाहीन बाग में पन्ट याक्षणाची सर्वात मोठी बात में देश बरा मदे 21 दिवसान सा अता लोग डाउन करनात आनेला है याक्षणाची मोठी बात मी पन्त प्रधान नरेंद्र मोधी है यावेला संपुण देश बासी आनना संबोधीत करतोते पुड़चा 21 दिवसान परियंत कुणाला ही घरा बाहर निगना आता पुड़चा काला मदे शक्य होनार नाई है कोरुनाचा पार्शो भूमी वरती मोठी घोशना ही करनाता लिले या लॉकडाउन ची किम्मत सार्या देशाला मोजावी लागना रहे तर दुसरी कणे मातर प्रतेक भारतिय नागरीकाचा तेचा कुटुमबाचा विचार करुनाचा पढ़ा मोठा दिरने गेत असले चा पंत प्रधान नरेंद्र मोधी यावेला संपुण देश बासी आन वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन की रिपोर्ट बताती है कि इस महामारी से संकरमित एक वेक्ती सुनिए एक वेक्ती सिर्व हपते दस दिन में सेंकडों लोगों तक इस बैमारी को पहुंचा सकता है यानि यह आंग की तरह तेजी से फैलता है वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन का ही एक और आंकड़ा बहुत महत्वपूर्ण है साथ्यों दुनिया में कोरोना वाइरस से संकरमित वेक्तियों के संख्या को पहले एक लाग तक पहुंचने में 67 दिन लग गए थे यानि एक लाग तक पहुंचने में 67 दिन उसके बाद सिर्फ ग्यारा दिन में सिर्फ ग्यारा दिन में ही एक लाग नए लोग संकरमित हो गए यानि दो लाग हो गए सोचिए पहले एक लाग लोग संकरमित होने में 66 दिन लगे और फिर इसे दो लाग लोगों तक पहुंचने में सिर्फ ग्यारा दिन लगे ये और भी बयावा है कि दो लाख संक्रमित लोगों से तीन लाख लोगों तक ये बिमारी पहुँचने में सिरफ चार दिन लगे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कोरोना वाइरस कितनी तेजी से फैलता है और जब ये फैलना शुरू करता है तो इसे रोकना बहुत मुश्किल होता है साथ्यों यही बज़े हैं कि चीन, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, स्पेन, इटली, इरान जैसे अनेक देशों में जब करोना वाइरस ने फैलना शुरू किया तो हालात बे काबू हो गए हैं और ये भी याद रखिए इटली हो या अमेरिका, इन देशों की स्वास्त सेवा, उनके हस्पिटल, उनके यहां आदूनिक संसाधन, पूरी दुनिया में बहत्रीन है, उनकी व्यवस्ताएं बहत्रीन मानी जाती हैं बावजुद इसके ये देश कोरोना का प्रभाव कम नहीं कर पाए सवाल ये कि इस स्थिती में उमीद की किरन कहा है? उपाय क्या है? विकल्प क्या है? साथियों, कोरोना से निपटने के लिए उमीद की किराण उन देशों से मिले अनुभव है जो कोरोना को कुछ हद तक नियंत्रित कर पाए हपतों तक इन देशों के नागरीक गरों से बार नहीं निकले इन देशों के नागरीकों ने सत प्रतिशत हंड्रेट परसंट सरकारी निर्देशों का पानन किया और इसलिए ये कुछ देश अब इस महामारी से बाहार आने की और बढ़ रहे हैं हमें भी ये मान कर चलना चाहिए कि हमारे सामने सिर्फ और सिर्फ यही एक मार्ग है एशह पंथा हमें गर से बाहार नहीं निकलना है चाहे जो हो जाएं गर में ही रहना है कि सोचल डिस्टंसिंग प्रदान मर्द्री से लेकर के गाउं के छोटे से नागरिक तब सब के लिए कोरोना से तभी बचा जा सकता है जब घर की लक्ष्मन रेखा न लांगी जा रहे हैं हमें इस महामारी के वाइरस का संक्रमन रोकना है इसके फैलने की चेन को तोड़ना है साथियों भारत आज उस स्टेज पर है जहां हमारे आज के एक्षन तै करेंगे कि इस बड़ी आपदा के प्रभाव को हम कितना कम कर सकते हैं यह समय हमारे संकल्प को बार बार मजबूत करने का है यह समय कदम कदम पर संयम बरतने का है आपको याद रखना है जान है तो जहान है साथियों यह धैरिय और अनुशाशन की घड़ी है जब तक देश में लॉकडाउन की स्थिती है हमें अपना संकल्प निभाना है अपना बचन निभाना है मेरी आप से हाथ जोड़ करके प्रारतना है कि घरों में रहते हुए आप उन लोगों के बारे में सोचिए उनके लिए मंगल काम ना करिए जो अपना कर्तब निभाने के लिए खुद को खत्रे में डाल कर काम कर रहे हैं उन डॉक्टर्स उन नर्सेज पैरामेडिकल स्टाप पैथोलोजीज उनके बारे में सोचिए जो इस महामारी से एक एक जीवन को बचाने के लिए दिन रात अस्पताल में काम कर रहे हैं अस्पताल प्रसासन के लोग एंबिलन्स चलाने वाले ड्राइवर बॉर्ड बॉइश उन सभाई कर्मचेरियों के बारे में सोचिए जो इन कठीन परिस्तितियों में दूसरों की सेवा कर रहे हैं आप उन लोगों के लिए प्रार्थना करिए जो आपकी सुसाइटी आपके महलों आपकी सडकों सारवजनिक स्थानों को सैनिटाइज करने के काम में जुटे हैं जिसमें और जिसके कारण इस वाइरस का नामों निशान न रहें आपको सही जानकारी देने के लिए 24 गंटे काम कर रहे मेडिया के लोगों के बारे में भी सोचिए जो संक्रमन का खत्रा उठाकर सडकों पर अस्पतालों में हैं आप अपने आसपास के पुलीस कर्मियों के बारे में सोचिये जो अपने घर परिवार की चिंता किये बिना आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए दिन रात ड्यूटी कर रहे हैं और कई बार कुछ लोगों के गुस्ता खेके भी शिकार हो जाते हैं, गुस्ता भी जेल रहे हैं साथियों, कौरोना बैश्विक महामारी से बनी स्थितियों के बीच केंद्र और देश भर की राजसरकारें तेजी से काम कर रही है रोज मरा की जिन्दगी में लोगों को असुविदा ना हो, इसके लिए निरंतर कोशिश कर रही है सभी आवशक बस्तुओं की सप्लाई बनी रहें, इसके लिए सभी उपाय किये गए हैं और आगे भी किये जाएंगे निश्चित तोर पर संकट की ये घड़ी गरीबों के लिए भी बहुत मुश्किल वक्त लेकर आई हैं केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के साथ, समाज के अन्य संगठन, सिविल सुसाइटी के लोग गरीबों को मुसिबत कम हो, इसके लिए निरंतर जुटे हुए हैं गरीबों की मदद के लिए अनेकों लोग साथ आ रहा है, साथियों, जीवन जीने के लिए जो जरूरी है, उसके लिए सारे प्रयासों के साथ ही जीवन बचाने के लिए, जीवन बचाने के लिए, जो जरूरी है, उसे सर्वोच प्रात्फिक्ता देनी ही पड़ेगी इस वैश्विक महामारी से मुकामला करने के लिए देश की स्वास्त सुविधाओं को तैयार करने का काम केंद्र सरकार लगातार कर रही है। अब करोना के मरीजों के इलाज के लिए देश के हेल्थ इंफास्रक्टर को और मजबूत बनाने के लिए केंद्र सरकार ने आज 15,000 करोड रुप्य का प्रावधान किया है। इससे कोरोना से जूड़ी टेस्टिंग फसलिटीज, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विप्मेंट्स, आइसोलेशन बेट्स, आइसी यू बेट्स, वेंटिलेटर्स और अन्य जरूरी साधनों के संख्या तेजी से बढ़ाई जाएगी। साथ ही मेडिकल और पेरामेडिकल मेन पावर के ट्रेनिंग का काम भी किया जाएगा। मैंने राज्य सरकारों से अनुरोद किया है कि इस समय सभी राज्यों की पहली प्रात्विक्ता सिर्फ और सिर्फ स्वास्त सेवाएं ही होनी चाहिए। हेल्थ केर ही प्रात्विक्ता होनी चाहिए। मुझे संतोष है कि देश का प्राइवेट सेक्टर भी पूरी तरह से कंदे से कंधा मिला कर संकट और संक्रमन की इस गड़ी में देश्वास्यों के साफ खड़ा है। प्राइवेट लेप्स प्राइवेट अस्पताल सभी इस चुनोती पूर्ण दौर में सरकार के साथ काम करने के लिए आगे आ रहे हैं। लेकिन साथियों ये भी ध्यान रखिए कि ऐसे समय में जाने अंजाने कई बार अफ़ाएं भी बहुत जोर पकड़ती हैं। और अफ़ाएं के ट्राविल करने की ताकत भी बहुत होती है। मेरा आपसे आग्रह है कि कि किसी भी तरह की अफ़ा और अद्र विश्वास से बचें। आपके द्वारा केंद्र सरकार, राज सरकार और मेडिकल फेटेनिटी द्वारा दिये गए निर्देश और सुझाओं का पालन करना बहुत जरूरी है। मेरी आपसे प्रार्थना है किस बिमारी के लक्षणों के दवरान बीना डॉक्टरों की सला के कोई भी दमान न लें। किसी भी तरह का खिलवाड आपके जीवन को और खत्रे में डाल सकता है। साथियों मुझे विश्वास है हर भारतिय संकट की इस गड़ी में सरकार के स्थानिय प्रसासन के निर्दोंशों का पालन करेगा। 21 दिन का लॉकडाउन लंबा समय है लेकिन आपके जीवन की रक्षा के लिए आपके परिवार की रक्षा के लिए उतना ही महत्वपुन है हमारे पास यही एक महत्वपुन रास्ता है। मुझे विश्वास है हर हिंदुस्तानी इस संकट का न सिर्फ सफलता से मुकाबला करेगा बलकि इस मुश्किल घड़ी से विजय होकर निकलेगा। आप अपना ध्यान रखिए अपनों का ध्यान रखिए और आत्मविश्वास के साथ कानून नियमों का पानन करते हुए पूरीता संयम बरत्ते हुए विजय का संकल्प करके हम सब इन बंधनों को स्विकार करें। आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद। जिवसान साथी भारता मदे लोगडाउन ची घोशना त्यानी केलिये सोचल डिस्टन्सिंग गरजेच असलयाचा सांगात अस्तानाच संक्रमन तोडना हाच एकमेव उपाय असलयाचा त्यानी सांगितलाई पन काही बेजबाबदार लोकान मुल गंभीर समस्या उद्भव जिवसान साथी लोगडाउन करनाचा निर्णाई घोशना त्यानी सांगितलाई देशवासिया मात्रया लोगडाउनला कशाप्रकारे सामोरे जातात या कड़े देखिल सर्वांच लक्ष लागुनाई कोरुना साथी सर्वात मुठया पाकेच ची घुष्णा देखिल केले प्रतेक राज्या साथी आरोग्य हीच प्राथमीकता असेल असे देखिल सांगाला ते विसले नई कॉर्पोरेट जग ही देशवासियान सह असले अच्वते नी सांगितले कोरुना विरुदात केंदर सर्कार न गेतला मोठा निरणे आणि हा सरवात मोठा लढ़ा पाहिला जाई केंदर सरकार करून 15,000 कोटीन ची घुष्णा या साथी करने तालेले कोरुना साथी सरवात मोठै पाकेच ची घुष्णा पंथा प्रताना निके लिए देश आज एक महत्वकून लिलने करने जा रहा है, आज रात, आज रात बारा बजे से, पूरे देश में, ध्यान से सुनियें, पूरे देश में, आज रात बारा बजे से, संपूर देश में, संपूर लोकडाउन होने जा रहा है, हिंदुस्तान को बचाने के लिए, हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए, आपको बचाने के लिए, आपके परिवार को बचाने के लिए, आज राज बारा बज़े से गरों से बहार निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है देश के हर राज्य को, हर केंद्र सासित प्रदेश को, हर जिले, हर गाउ, हर कस्पे, हर गली मौले को अब लॉकडाउन किया जा रहा है ये एक तरह से कर्फ्यू ही है जनता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात जनता कर्फ्यू से जरा जाजा सक्त मेरी आप से प्रार्थना है और मैं हाद जोड के प्रार्थना करता हूँ कि आप इस समय देश में जहां भी है वही रहे अभी के हालात को देखते हुए देश में ये लॉकडाउन 21 दिन का होगा तीन सप्ता का होगा और जब मैंने पिछली बार आप से बात की थी तब मैंने आप से कहा था कि मैं आप से कुछ सप्ता मांगने के लिए आया हूँ आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए हर परिवार के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है हेल्थ एक्सपर्स की माने तो कोरोना वाइरस की संक्रमन साइक्ल तोड़ने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत एहम है अगर ये 21 दिन नहीं संबले तो देश और आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाएगा अगर ये 21 दिन नहीं संबले तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाएगे आणि या संदरबात अधिक जानून घेना साथी आवला अपला सोबत माझे सहकारी नितिन भाले राओ जोड लेगेले लिए नितिन जी पंतप्रदान नरेंद्र मुदी यानी देश वासियान शी समवात साधलेला आए आणि ये त्या 21 दिवसान साथी लोग डाउन सारखा एक मुठा निरने हाँ देश वासियान साथी तेंच्वा आरुग्या साथी घेना तालेला आहे मुख्य मुद्दे यातले कुठले हे जनतेला सांगावे से वाड़ता नितिन अर्थिक वर्ष्य समत तो एक भाग होता क्यों आ परवाच ब्रिटन चे पंतप्रदान बोरिस जॉंसन याननी ब्रिटन मदे तीन अठोडेचा लोग डाउन केला होता तर त्या धरती वर एकादा लोग डाउन आपले जाहिर केला जातो कि का याचा कड़े सगान चे खाकत दॉराल केल Infinite vue क्पश जालो पाहिझे ए साइकल जाहरा ब्रेखोरियों ट्या胆 से व्टोभान चे वाजलो पाहिए याचा आठवड़ा तेननी स्पष्ट पने मंटलाई कि हा एक प्रकार चा जनता कर्फियू चा पुडचा भाग असेल पन हा भाग अधिक सकता असनारे मंजे यह चा पुड़े लक्षुमांड रेश्या जी आहे गशी रामानतली लक्षुमांड रेश्या अपलेला सग्यांदा मैं कि लक्षुमांड रेश्या प्रत्यका चेक ह्गरा बाहे राश्यनारे अणि ती प्रत्यका नि पाल लीपाई जै और हाज व निर्णय आहे हाद देश्याचे भल्या करता नहीं तर तुम्चा रुजा शर्वांचा भल्या करता है क्योंना एका व्यक्तििछा कि माहां समुह साहेट कि वा अनेक जणाहेट की जनना कामावर रहावा लगत अशे जे लोक काम करता है तेंचा प्रती सुद्धा मोदीन नी आतिशे अभार व्यक्त केलेला है कि या कठीन परसंगी सुद्धा ते लोक कामावर रसना रहेट एकुनस मोदीन सी जी आच्छी देह बोली होती ती सुद्धा आतिशे अश्वासक होती देशेवासी आनना विश्वासाद घेतले असरखी होती तेननी बोलतान नहीं संगीतले कि वा पंतप्रसान मनूं नहीं तर तेंचा तुम्चा कुटूमबातला एक सदस्यमून हान इरने तेनना घ्यावा लागतो आए आनि तो तु तेननी आचा तुन वगल लेवता कहीं शेत मजूर क्या शेती विश्वाक कामान चा तेननी वगल लहता आता ते लोको सुद्धा या अच्छा लॉकडाउन मधे असना राहे का हे पाहवा लागना रहे करन राज्य सरकार आनी केंद्र सरकार चे जा सुचना आहे तेचा मध अच्छा तेननी देश्वासियान आजूने कावान केले कि तुमी जिते आत तिथे स्थांबात जिते तुमी सुरक्षिता आत मात्र तुमी तिथे बाहर पढ़ले कर तुम्चा सुरक्षिता तेची कुठली गयरेंटी आज नहीं करन करोना वहरेस्ता जो प्रकोप आहे हां कही दिवस असवाटेच होता कि फक्त जे विदेशात हुना आलेले आहे तैंचा मधेच आहे परन्तु जसजश देशातला लोकांचा करोना सापडाला लागला तैंचा तिते करोना पोजिटीव याला लागले तस तस हा विश्वास ही कुठे तरी तुकला आणि तैचा मोय प्रदर्शन जाला अनेक ठीकानी रेलीज निगाला अनेक ठीकानी गर्बान रुट्ट्य खेलना ताली इंदोर जाला अम्दाबाद जाला विशेशना भाज़ा पशाशित राज्यान मधे एक उन्मादाच थोड़ास वातरों पाहला में आला नकीज जो त्या जन्ता कर्फि जाले लाए सबंद देश पूरुणा देश तीन अठावडे मंजे एक्वीस दिवस हा लॉट्डाउन मदे असेल कोनी ही कुठे ही जाईचा नहीं आप अपले घरात रहेचा है तुम्चे आमचा सुरक्षित ते करता प्रतेकानी या लॉट्डाउन चा संबान केला महत्वाचा मुध्यान ना देखेल जे ते समोर आणलेला है त्या मदे महत्वाचा मुध्या आमचे पूर्चा एक्वीस दिवसान साथी चा अस्तेला लॉट्डाउन लॉट्डाउन सोबत आपल्या घरा बाहेर कुणी ही निगाईचा नाई है त्या अस्तेला अत्या वशक सोई सुविधा है त्या निशित पणे सुरू अस्तिल मातर एक्वीस दिवसान चा काला वधी जा प्रकारे कोरोनाचा प्रादुर्भाव रूखने असाथी असना र त्या सजयानवर्ती उपचारान साथी अतीशाय महतवाच्ये कालावधी मातर एक्वीस दिवसान साथी तुमी आमी सजयाननी कालाई बंधन पारन देखिल अतीशाय महतवाच्ये असना राहे आज पंत प्रदान नरेंद्र मोधी यानी दाखोले लोतक आणके तेक दिवस जाले अनेक जान है आप आपले घरा मदे राहुन काही चंद जोपासताना दिस्तायाँ आणी चंद जोपासत अस्ताना स्त्यातुन जी क्रियेटिविटी साधर केली जाती है ती देखिल सोशल मे अनेक जान मांडताना याक्शनाला पाहला मेताई तर दुसरी कडे देशा सर्व सामाने पणे हुने आ साथी आणके काही दिवस नवेतर काही महिनांचा काला वधी लागनारे करन कोरना मुए देशाचा आर्थीक सामाजी कसा अनेक प्रकार्चा नुकसान जाले अचा आप आपकारे जी आए जनता घाबरली नहुती जनता दुसरी कडे मातर या गोश्टी नाफार महत्व देत नहुती मातर या निर्णयान अंतर तरिया ता जनतिला काही गोश्टी या मनावर घ्यावैस लाक्तिल महत्वपूर्ण निर्णयान चा आदरसन मान हा करावाच लागन देश आज एक महत्वपून लिर्णे करने जा रहा है आज रात आज रात बारा बजे से पूरे देश में ध्यान से सुनिये संपूर देश में पूरे देश में आज रात बारा बजे से संपूर देश में संपूर लोकडाउन होने जा रहा है हिंदुस्तान को बचाने के लिए हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए आज राद बारा बज़े से गरों से बहार निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है देश के हर राज्य को, हर केंदर सासित प्रदेश को, हर जिले, हर गाउ, हर कस्पे, हर गली, मौले को अब लॉकडाउन किया जा रहा है ये एक तरह से कर्फ्यू ही है जनता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात जनता कर्फ्यू से जरा जाजा सक्त मेरी आप से प्रार्थना है और मैं हाद जोड़ के प्रार्थना करता हूं कि आप इस समय देश में जहां भी है वही रहे अभी के हालात को देखते हुए देश में ये लॉकडाउन 21 दिन का होगा तीन सप्ता का होगा और जब मैंने पिछली बार आप से बात की थी तब मैंने आप से कहा था कि मैं आप से कुछ सप्ता मांगने के लिए आया हूँ आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए हर परिवार के लिए बहुत ही महत्पपूर है हेल्थ एक्सपर्स की माने तो कोरोना वाइरस की संक्रमन साइक्ल तोड़ने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत एहम है अगर ये 21 दिन नहीं संबले तो देश और आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाएगा अगर ये 21 दिन नहीं संबले तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाएगा अब कोरोना के मरीजों के इलाज के लिए देश के हिल्थ इंफास्ट्रक्टर को और मजबूत बनाने के लिए केंद्र सरकार ने आज 15,000 करोड रुप्य का प्रावधान किया है इससे कोरोना से जूड़ी टेस्टिंग फैसलिटीज, पर्सनल प्रोटेक्टिव एक्विप्मेंट्स, आइसोलेशन बेट्स, आइसी यू बेट्स, वेंटिलेटर्स और अन्य जरूरी साधनों के संख्या तेजी से बढ़ाई जाएगी साथी, मेडिकल और परामेडिकल मेन पावर के ट्रेनिंग का काम भी किया जाएगा अगरक्रमावरतिये इराक याचा देखेल त्यवडाच अगरक्रम या मृत्यु दरामादे लागताना पाहला में तो भारता 30 परिस्तेती पाहाईची नसेल तरमात्र या नियमांचा पालन कर्ण या तीशय महत्वाचा ठरणा रहे अणिया 21 दिवसान विशय कोरुना विशय अधिक जाणूं घेना साथी आवला डॉक्टर अविनाश भोंडवे आपला सुबद जोड़ले गेले लेला है या पुर्वी जा जा देशान नी कोरुना चे जह सोच लिए तया ठिकानी का ही चुका करनेता लिए अणि तया चुकान मधुन सुधाने चे संधी खरतर भारतला में आले लिया है, तुम्हाला माला प्रत्यक व्यक्तिला या ठिकाणी में आले लिया है, या 21 दिवसान चा महत्व है प्रत्यका चा आयुश्यात नेमका की दिया है। गाटनेया साथी 12 दिवस लागले, दुत्रे एक लाग गाटनेया साथी 12 दिवस लागले, और तीन लाग पूरूना होंडेया साथी 4 दिवस लागले। या आज़रा चे वेख्या तुन बाहर पड़ने ची शख्यत आहे। यह भॉमी ती यह प्रमाना मधे वाधना राजे करोना से जो आज़रा आहे। चील निरबन गालना चील पाया बन गालना यह यह गोश्टी मदुन सक्योगे। फक्त प्रश्णा आशा होतो कि अतीशे कठोर अडि परमत्री खुब सांगला निरणे पंतब्रदानानी गेतला है आडि तो स्यांगीतला है कुब उत्तम जाला पण या मधे कही गोश्टी आशा है कि परवाज आपन पाहिला कि वाक्ता परेंदे या पन पाहतो कि कर्फियों आए एक्षे सवेचा इसकलम लागू आए तरी सुदा लोक हे पाड़त महियाद पंतब्रदानानी आए सांगीतला है कि अपल्या घरा बाहेर एक सीमा रेशा लक्षमन रेशा आखुन गया आडि खरोकरत या गोश्टी सा तंतो तंत पालन केला गेला तरस आपन या विलिख्यातुन बाहेर पड़ू प्रश्णास है निर्णाई जाहिन करना तेची अम्मल बजावनी करना ये सरकार सा काम आए तेटेक तैनी केलेला आए पंड या सा पालन करून ते अपल्या साथी आए आज प्रत्तेक भारतिया सा जीव धोक्या मदे आए और त्या मदून बाहेर पड़ाईचा आसे तर य निश्चितस कही प्लानिंग केवां नियोजन होुइन के साधारनम ता घरी पड़ना भात भहरातसं बाहर पड़ना ख हाणय पिणै चा गोष्टी उच्चावय विज़ त्या आए पेवराचा गोष्टी यह गोष्टी निश्चितस विचारखे जिवाराट है पन Ecuador 35 år पन्तरीसुदा योग्दे निरने गेत लिला है आज अस जागतिक आरोग्जे संगर्ट में चा अध्यक्षान नी आसे जाईर केला होता कि तेननी भारता सा काउतुख केला होता कि भारता सार्खा एवडा महा प्रचंड मोठा लोका संखेता देश असो नहीं आज भारता मदली करोना ग्रस्तर रुगणांची संख्या चार्शे चा आसपासा है आज अमेरिके सार्खा अत्यांत संपन्न देशा मदे सुदा जा पद्धतीनी रुच्ची होता है जा पद्धतीनी लागन होती है इतनना रोखसा ये समय है पन बारताला देवी आणी पोलियो या दोन आजरांदा रोखने असा अनुबव आए त्यातो नस नत्किस बारत सरकार्नी या पद्धतीनी एक वेगणा पवल उचनले आणी त्यातो ना पन या साथी मदू नत्किस बाहर पड़ू डॉक्टर अविनाज भुणवे माला विचारावस बाटता आप लेला कि थोड़ आपन डॉक्टरी भाषे कड़े वर्याद किवा मेडिकल जी भाष रास्ते त्या दुरुष्टीन माला तुमच्या कड़ून समझून गयाईचा है जो आप्रकार्चा मल्टिप्लिकेशन है पंत प्रधाननी सांगितला है संपून जगभरातल्या डॉक्टरस नी आज परेंत सांगितलेला है आणी कोरुना पसुन बचाव करनेया साथी कि वा त्या संदरबाद सीरियस नेस काही देशानी दाखाव लेला नहोता जे आपलेया देशा तही अनाव धानाना घडलेला है अनेक नागरिकानी निर्बंदान्चा पालन केलेला ये ते तोडनेयाचा साथा त्याना प्रयतन होताना आपलेला पाहला मियाला होता मातर कोरोनाची जी ही संपूर्ण साखली आए ती तोडन किती मोठी गोष्टा आए ताण आता डॉक्टरान वरती येचा सगा भार पढ़नारे निर्जन्तु की करण जाजा ठीकानी कराईचा तितले आस सर्व कर्मचारान वरती येचा भार पढ़ता न दिसुन यानारे किती महत्वाचे करना खर्या अर्थानाता बैटल फिल्ड वरती जाउन लढ़ा देना ये तुम्च मंजेच डॉक्टर स महत्वाचे काम आए त्या मदे फक्त देशवासिया ही साथ दिवुशक्तत दॉक्त बड़वर आहे यहा आजारास जे भौमी कीया प्रमाण मी मनलाची कि सुरुवा किला फक्त परदेशा तो ना लेले आणी चैंचे कांटाक्स होते त्या नंतर चैंचा पासुन इतरलना जालेले अरुगुणा होते बड़ आता इसर्या स्टेज मदे जाड़ा ये तो च्या वैला कुठलाई प्रकार सा कांटाक्स नसलेला सर्वसामानिय वेक कारा है या एक्वीज दिवसा मदे फार मोथे प्रश्ण उवेराना रेत तरवसामान ने लोकान मदे चुदा आणी डॉक्तरान मदे चुदा या साथी आज ज्या पद्धती नी रुगण वाड़ चा देले ते पाहता सरकारी इस्पितरान मदे जागा या कमी पढ़ना रे ते चामोन सरकार नी खाजगी इस्पितरान शी बोदूल ठीक ठीकानी काही जागा प्रयार के लेला है ताने एक हॉस्पिडल साहे त्या हुस्पिडल मदे वेंटिलेटर सानी ये ची सर्वी मोजदास के लेली आए आणी या प्रमने काही गंबीर रुगणा श्री ते ते दाखल के ले जाती याही पलिगड़ जाऊन इतरे ही काही खालकी रुगणा लायांशी ही सरकार नी बोलनी के लेली आए ता प्रमने चाचा ठीकाने से पाच्वले जाती आता प्रश्न फक्त हाँ बेड सता नहीं है तर वेंटिलेटर साप्तेला समीपड़ती साथी प्रोटेक्शन एक्विपमेंट यासा ही तुटवडार जानों पे आज महाराष्ट्रा सुधा ठीक ठीकानी अनेक इस्पितलां मदे आज जे N95 मास्क आहे जे डॉक्टरान ना आवश्यकास्ता ते मिनस नहीं है ता आजस मुंबई मदे एक मोठा साथा पकड़ना पड़ या पड़ती से जे मास्क, ग्लोज, गाउन्स, गॉगल्स या पड़ती ते ही जी कई एक्विपमेंट आए ती यासा व्यवस्ती स्काठा करून यासा योग्यतों विन्यों केला गेला पाई जे इन्डेन मेडिकल असोशियेशन नी जो मत्यंतरी सरवे केला गेला काही जी टो याता साथा जो भॉत नहीं एं इसे तैटी उपालभच करान आए नहीं है। यह तैयार करना आदे ही तये कारने आदे है लिए या ता मत्यार कामाव ित महीं है थैंटा जो माल ये तो ही एक उत्व气 बडान मेदे सो grandpa this kiri सब्सक्राइब और छुप अधिक खादगी प्रस्पितराइब आधिसा जे कर्मचारी आया था नियागी आधिसा आधिसा अधिक अधियाद रिष्टन होंगी है यहां सगड़ा गोष्टिंचा व्योवसी साथा प्रत्यक तेकानी करावा लागेल और डॉक्तरान मरसुदा जासी लोड नहीं है ता कशा पत्यती नी काम कराल लागेल यही अपलेला पाईला पाईले एका बजुनी आमी इंडियन मेडिकल असोटियेशन नी यानी सर्वा डॉक्तरान नी इजे छोटे दवा खाने आए यह पक्त अवश्चते पुला में पड़ा इसालू ठेवाईचा ठरो लेदा आहे नखिस डॉक्टर काईतांतरी काणा मुए तुमचा आवास जोय तो माज़ा परंत याक शानाला पोहुचत नही है उन्हाइक दा तुमचेशे संपरकामी साधनार आहोत मातर यावेला संपुन देश वासियाना जा प्रकारचा पंतप्रदान नरेंदर मुदी यानि केलेला आवाहन आहे ते अतेशे महत्वाचा चीन सारक्या देशाना नियम पाले आणि त्यामुए कोरो नाहा नियांतरना ताला आपलेला ही आता काटे कोर पणे है नियम पालावेज लाक्तिल असा देखेल देश वासियाना ते सांगाला विसलेलाई जान है तो जहां है अशा प्रकार चे एक महत्वाच वक्तवेज या है ते पंतप्रधान नरेंद्र मोधी यानी देशवासी यानना संबोध दाना केलेला है आनि तेचा थेट अर्थ हाच आए कि ये त्या काडा मधे जर देशाला कोरुना मुक्त कराई चासेल कोरुना चा न नरेंद्र मोधी यानी सरकार निरणयाची आवेला घुष्णा केले आनि पूर्चा एक्वीज दिवसान साथी भारता मधे लोगडाउन चा निरणय घेना तला है लोक्षाही प्राइन मध्याता वेज आलेली इथे स्थामना चे मातर तुम्ही पात रहा लोक्षाही नियूज